एक घंगोर जंगल था, उस जंगल में अनेक जानवर रहते थे, एक दिन रीच, भेडिया, लोमडी तथा शेर साथ, साथ शिकार करने निकले, शेर इन सब का अगुआ था, शीग रही उन्होंने एक भैंस पर हमला कर उसे मार डाला, लोमडी ने भैंस के चार हिस्से किये, भी शेर ने दहारते हुए कहा, सब लोग शिकार से दूर हट जाओ और मेरी बात सुनो, शिकार का पहला हिस्सा मेरा है, क्योंकि शिकार करने में मैं तुम लोगों का सहयोगी था, दूसरे हिस्से पर भी मेरा ही अधिकार है, क्योंकि शिकार करने में मैं तुम लोगों का अ को ये हिस्सा चाहिए तो आ जाओ मुझसे लड़ाई में जीत कर ले जाओ अपना हिस्सा रीच भेडिया और लोमडी ने चारो हिस्से शेर को दे दिये और वहां से चुप चाप खिसक गए शिक्षा जिसकी लाठी उसकी भैंस